विद्यार्थियों, व्याकरण के विषय में आज हम नवीन विषय का अध्ययन करेंगे और आज की कक्षा में विद्यार्थियों हम अध्ययन करेंगे प्रत्ययः। अब विद्यार्थियों हम प्रत्यय के सामान्य परिचय को जानेंगे और उसके उपरांत हम शतृ और शानच् प्रत्यय के विषय में जानेंगे। तो विद्यार्थियों सर्वप्रथम हम जानते हैं प्रत्यय के विषय में। देखिए विद्यार्थियों, हिंदी भाषा में जो क्रिया शब्द से कही जाती है, अर्थात जो क्रिया है, जो क्रिया शब्द के नाम से जाना जाता है, अंग्रेजी भाषा में जो वर्ब शब्द से कही जाती है वह क्रिया संस्कृत भाषा में धातु नाम से कही जाती है। अब विद्यार्थियों सर्वप्रथम हमारे पास में प्रश्न यह है कि क्रिया किसे कहते हैं। तो विद्यार्थियों क्रिया से तात्पर्य है कि जिस शब्द में कार्य का होना एवं करना पाया जाए उसे क्रिया कहते हैं। अब विद्यार्थियों हिंदी के अंदर क्रिया है और अंग्रेजी के अंदर वर्ब है, लेकिन संस्कृत के अंदर वह किस नाम से जानी जाती है? धातु के नाम से जानी जाती है। अब विद्यार्थियों धातु से पूर्व जिसका प्रयोग होता है वह उपसर्ग होता है। धातु से पूर्व की ओर जिसका प्रयोग होगा वह क्या कहलाएगा? उपसर्ग कहलाएगा। और उपसर्ग के प्रयोग से उस धातु के अर्थ में आंशिक परिवर्तन होता है। तो विद्यार्थियों यदि अगर धातु से पूर्व उपसर्ग का प्रयोग होता है तो उस उपसर्ग के प्रयोग होने के कारण उस धातु का जो अर्थ है उसके अंदर आंशिक परिवर्तन होता है। अब विद्यार्थियों धातु के अंत में जिसका प्रयोग किया जाता है वह प्रत्यय होता है। अब विद्यार्थियों कोई धातु है, धातु से यदि अगर हम पूर्व में किसी का प्रयोग करते हैं तो वह क्या है? उपसर्ग है। यदि अगर उसी धातु के अंत में हम कुछ अन्य का प्रयोग करते हैं तो वह है प्रत्यय। तो बताया गया है धातु के अंत में जिसका प्रयोग किया जाता है वह प्रत्यय होता है। प्रत्यय के संयोग से धातु का एक निश्चित अर्थ युक्त भाव प्रकट होता है। संस्कृत व्याकरण में अनेक प्रत्यय हैं। अब विद्यार्थियों संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत प्रत्ययों को भिन्न भिन्न रूप से बांटा गया है और अनेक प्रत्यय है। तो विद्यार्थियों प्रत्ययों के भेद, प्रत्ययों के मुख्यतः तीन भेद होते हैं, वे क्रमशः इस प्रकार हैं। देखिए क्या क्या उनके भेद हैं। सर्वप्रथम है विद्यार्थियों कृत प्रत्यय। जिन प्रत्ययों का प्रयोग धातु क्रिया के बाद किया जाता है वे कृत प्रत्यय कहलाते हैं। अब विद्यार्थियों प्रत्ययों के भेद के अंतर्गत सर्वप्रथम हमारे सम्मुख है कृत प्रत्यय। और कृत प्रत्यय के विषय में बताया गया है कि धातु अर्थात क्रिया के बाद जिसका प्रयोग किया जाता है वे होते हैं कृत प्रत्यय। देखिए किस प्रकार से हैं। देखिए विद्यार्थियों हमारे पास में धातु क्या है? क्री धातु है। क्री धातु के उपरांत कोई प्रत्यय लगा हुआ है तो वह क्या कहलाएगा? कृत प्रत्यय। यहां पर प्रत्यय क्या लगा हुआ है? तव्यत प्रत्यय। और हमारे पास में पद क्या बनता है? कर्तव्यम। उसी प्रकार से पठ धातु है, उसके आगे अनियर प्रत्यय लगा हुआ है, क्या बना? पठनीयम। इस प्रकार से विद्यार्थियों यहाँ पर बताया गया है कि धातु के उपरांत जो प्रत्यय लगते हैं उन्हें कहते हैं कृत प्रत्यय। अब आगे है विद्यार्थियों तद्धित प्रत्यय। तो जिन प्रत्ययों का प्रयोग संज्ञा, सर्वनाम आदि शब्दों के बाद किया जाता है वे तद्धित प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे उपगु, अब ये क्या है विद्यार्थियों? या तो संज्ञा है या सर्वनाम है या कोई शब्द है। अगर इनके आगे किसी प्रकार का कोई प्रत्यय लगा हुआ होता है तो वह कहलाता है तद्धित प्रत्यय। जैसे इसके आगे हमने अण प्रत्यय लगाया, उपगु अण, और यहां पर हमारे पास में पद क्या बनता? ओपगवः, दशरथ ईय, क्या बनेगा? दासरथी। धन, धन मतुप क्या बनेगा? धनवान। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने दो भेदों को समझा है यहाँ पर कि यदि अगर धातु के उपरांत लगा हुआ कोई प्रत्यय है तो वह क्या कहलाएगा? कृत प्रत्यय। यदि अगर किसी शब्द, संज्ञा या सर्वनाम के बाद लगा हुआ है तो वह क्या कहलाएगा? वह कहलाएगा विद्यार्थियों तद्धित प्रत्यय। आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों, उसके उपरांत हमारे पास में भेद है स्त्री प्रत्यय। जिन प्रत्ययों का प्रयोग पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है वे स्त्री प्रत्यय कहलाते हैं। तो विद्यार्थियों ऐसे कुछ शब्द जिनको हम पुल्लिंग से स्त्रीलिंग के अंदर परिवर्तित करते हैं तो उनके लिए जो प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है वह प्रत्यय कहलाते हैं स्त्री प्रत्यय। तो विद्यार्थियों देखिए, कुमार शब्द है, अगर कुमार शब्द को हमें स्त्रीलिंग के अंतर्गत परिवर्तन करना है तो हम वहां पर लगाएंगे गीप प्रत्यय। गीप प्रत्यय लगने के बाद में जो कुमार शब्द है वह बनेगा कुमारी। उसी प्रकार से विद्यार्थियों अज है, अज, अज के यदि अगर हम जो पुल्लिंग का पद है उसको अगर हमें स्त्रीलिंग बनाना है तो हम यहाँ पर लगाएंगे टाप प्रत्यय, और टाप प्रत्यय लगने के बाद हमारे पास में स्त्रीलिंग का पद आएगा अजा। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने यहाँ पर समझा कि प्रत्यय के तीन भेद हैं, कृत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय और स्त्री प्रत्यय। अब विद्यार्थियों हम प्रत्ययों की ओर अग्रसर होते हैं, देखते हैं सर्वप्रथम हमारे सम्मुख प्रत्यय है विद्यार्थियों शतृ एवं शानच प्रत्यय। अब विद्यार्थियों शतृ एवं शानच प्रत्यय के अंतर्गत क्या विशेषता है उसको हम जानते हैं। सर्वप्रथम हमारे सम्मुख सूत्र है विद्यार्थियों लटः शतृ शानचाव प्रथमा समानाधिकरणे। क्या कहा गया है? अप्रथमांत के साथ समानाधिकरण होने पर वर्तमान काल में लट लकार के स्थान पर धातु से शतृ और शानच प्रत्यय होते हैं। क्या होते हैं विद्यार्थियों? धातु से शतृ और शानच प्रत्यय होता है। शतृ प्रत्यय परस्मैपदी धातुओं से लगता है, इसका अतशेष रहता है। अब शतृ में विद्यार्थियों क्या है बताया गया है? यहां पर बताया गया है कि जो शतृ प्रत्यय है वह परस्मैपदी धातुओं के साथ होती है और वहां पर जो शतृ है उसमें से अतशेष रहता है तथा यह शतृ प्रत्ययांत शब्द विशेषण होता है। इसके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं। अब विद्यार्थियों हम यदि शतृ प्रत्यांत का कोई पद बनाते हैं तो उस वह तीनों लिंगों के अंदर चलेगा। देखिए विद्यार्थियों शतृ प्रत्यय वाले शब्दों के रूप पुल्लिंग में किस प्रकार से चलेंगे? वह भवत शब्द की तरह है। स्त्रीलिंग में किस प्रकार से चलेंगे? नदी शब्द की तरह है। और नपुंसक लिंग में किस प्रकार से चलेंगे? जगत शब्द की तरह है। अब विद्यार्थियों हम कुछ धातु लेते हैं और उनके माध्यम से हम शतृ प्रत्यय लगाकर उसका प्रयोग करने का अभ्यास करते हैं। देखिए अर्च धातु है विद्यार्थियों, हमने यहाँ पर शतृ प्रत्यय किया। अब विद्यार्थियों शतृ प्रत्यय में क्या शेष रहता है? अत। तो यहाँ पर क्या शेष रहा? अत।
अब विद्यार्थियों सारी प्रक्रिया होने के बाद में पुल्लिंग के अंतर्गत पद बनता है अर्चन, और स्त्रीलिंग में क्या पद बनेगा? अर्चंती, नपुंसक लिंग में अर्चत। तो विद्यार्थियों हम अर्चत को पूर्व में लेते हैं और फिर उसके बाद इसको पढ़ने का अभ्यास करते हैं। देखिए अर्च धन क्षत्रि क्या बनेगा? अर्चत, फिर पुल्लिंग के अंदर अर्चन, स्त्रीलिंग में अर्चंती। उसी प्रकार से अश धातु क्षत्रिय प्रत्यय क्या बनेगा? शन, और स्त्रीलिंग के, के अंदर क्या बनेगा? शति, नपुंसक लिंग में शत। उसी प्रकार से गम धातु है, सत्र प्रत्यय करने पर क्या बनेगा विद्यार्थियों? पुल्लिंग में गच्छन, स्त्रीलिंग में गच्छन्ति और नपुंसक लिंग में गच्छत। इस प्रकार से इसके रूप चलते हैं। देखिए विद्यार्थियों अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं कि सानच प्रत्यय वाले, उससे पूर्व देखते हैं विद्यार्थियों, शानच प्रत्यय आत्मनेपदी धातुओं से लगता है, इसका आन शेष रहता है तथा यह भी विशेषण जैसा होता है। इसके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं। अब विद्यार्थी जिस प्रकार से सत्री प्रत्यय है उसी प्रकार से सानच प्रत्यय है। सत्री प्रत्यय के भी रूप चल रहे थे और यहाँ पर शानच प्रत्यय के भी रूप चल रहे हैं। अब विद्यार्थी यहाँ पर बताया कि सानच प्रत्यय किससे होता है? सिर्फ आत्मनेपदी धातुओं से। उसी प्रकार से विद्यार्थी देखिए सानच प्रत्यय वाले शब्दों के रूप किस प्रकार से चलेंगे? पुल्लिंग में राम शब्द की तरह, स्त्रीलिंग में रमा शब्द की तरह और नपुंसक लिंग में फल शब्द की तरह है। देखिए शेव आत्मनेपदी धातु है तो इसके साथ कौन सा प्रत्यय होगा? शानच होगा, तो क्या बनेगा? शेवमानः पुल्लिंग में। स्त्रीलिंग में क्या बनेगा? शेवमाना। नपुंसक लिंग में क्या बनेगा? सेवमानम। उसी प्रकार से आस धातु है, शानच प्रत्यय करने पर क्या पद बनेगा? आशीनः। स्त्रीलिंग में क्या बनेगा? आसीन। और नपुंसक लिंग में क्या बनेगा? आशीनम। इस प्रकार से विद्यार्थियों हम इनके तीनों रूप बना रहे हैं, पुल्लिंग में, स्त्रीलिंग में और नपुंसक लिंग में। उसी प्रकार से सी है, सी के आगे क्या है विद्यार्थियों? सानच है। सानच से पुल्लिंग में क्या पद बनेगा? शयानः। स्त्रीलिंग में क्या बनेगा? शयाना। और नपुंसक लिंग में क्या बनेगा? शयानम। उसी प्रकार से दा धातु शानच प्रत्यय ददान है, ददाना, ददानम, क्योंकि दा धातु क्या है विद्यार्थियों? उभयपदी है, यहाँ पर परस्मैपदी भी है और आत्मनेपदी भी है। उसी प्रकार से विद्यार्थियों अब हम चलते हैं सत्री प्रत्यांत जो को पद हैं उनको बनाने की प्रक्रिया की ओर, किस प्रकार से जो कुछ पुल्लिंग के अंदर उनके रूप बनते हैं वह किस प्रकार से बनते हैं उनको हम जानते हैं। देखिए विद्यार्थियों यहाँ पर हमारे सम्मुख है धातु, फिर उसके उपरांत उनके पुल्लिंग के रूप किस प्रकार से बनते हैं। देखिए आधे धातु है, किस प्रकार से बनेगा पुल्लिंग में? अदन। आप धातु का आपनुवन, ईश धातु का इच्छन, कुप धातु का कुप्यन, कृष धातु का कर्षण, क्रंद धातु का क्रंदन, क्रुध धातु का क्रुध्यन, क्षिप धातु का क्षिपन। उसी प्रकार से चल धातु का क्या बनेगा? चलन। ची धातु का चिन्वन, जप धातु का जपन, जी धातु का जयन, जीव धातु का जीवन, त्यज धातु का त्यजन, दंड धातु का दंडयन और दुह धातु का दुहन। उसी प्रकार से आगे है विद्यार्थियों, खन का खनन, खाद का खादन, गर्ज का गर्जन, गई का गायन। अब यहाँ पर कुछ परिवर्तन हो रहे हैं विद्यार्थियों, धातु है गई और पद क्या बन रहा है? गायन। उसी प्रकार से पत, पतन, पा, पिबन, पाल, पालयन, पुज, पूजयन, पृच्छ, पृच्छन, दृश्य, पश्यन, धाव, धावन, नम, नमन, नश, नश्यन, निंद, निंदन, नृत, नृत्यन, पठ, पठन, शप, शपन, श्रु, श्रणवन। उसी प्रकार से भक्ष, भक्षयन, मिल, मिलन, रक्ष, रक्षन, रुद, रुदन, लिख, लिखन, वद, वदन, वश, वशन, वह, वहन, सिच, सिंचन, सृज, सृजन, स्थु, स्तुवन, स्था। स्था को क्या हुआ? तिष्ठ आदेश हुआ और पद क्या बना? तिष्ठन, स्पर्श, स्पर्शन, स्मृ, स्मरण, स्वप, स्वप्न, स्वपन, हन का क्या बनेगा विद्यार्थियों? देखो रूप परिवर्तन हुआ है, घ्नन। इस प्रकार से जो हमारे शतृ प्रत्यांत थे उनके जो रूप है पुल्लिंग के अंदर, उनका हमने यहाँ पर अध्ययन किया है। अब विद्यार्थियों इसी प्रकार से जो शानच के पद हैं उन शानच के प्रत्ययों को भी हम देखते हैं कि किस प्रकार से वहां पर पद बनते हैं। देखिए विद्यार्थियों, शानच प्रत्यांत कतिपय पुल्लिंग रूप इस प्रकार है। तो यहाँ पर क्या है? धातु है, पुल्लिंग का रूप है, फिर धातु है और फिर पुल्लिंग का रूप है। देखिए विद्यार्थियों, अधि धन ई, अब यहाँ पर अधि क्या है? अधि उपसर्ग है, उसके बाद धातु है, तो क्या है? अधि ई क्या बनेगा? अधियानः। आ उपसर्ग है, मूल रूप से आंग उपसर्ग होता है, आ शेष रहता है, तो यहाँ पर क्या है? आ, आगे क्या है? रभ, क्या बनेगा? आरभमाण है। आंग उपसर्ग है, लभ धातु है, क्या बनेगा? आलंभमान है। आश का क्या बनेगा? आशीनः। इक्ष धातु का इक्षमाण है। कंप धातु का कंपमान है। चेष्ट धातु का चेष्टमान है। जन धातु का जायमान है। उसी प्रकार से लभ धातु का लभमान है। वृत्त धातु का वृत्तमान है। व्यथ का व्यथमान है। शंख का संकमान है। शिक्ष का शिक्षमाण है। शुच का शोचमान है। शुभ का शोभमान है। क्री का कुर्वाण है। त्रय का क्या बनेगा? त्रायमाण। दय का दयमान। भाष भाषमान। भिक्ष भिक्षमान। मन मन्यमान। मुद मोदमान। म्री म्रियमाण। यत यतमान। याच याचमान। चिंत चिंतयमान।
दा ददानः, धा दधानः, पच पचमानः, भ्रू ब्रुवाणः, यज यजमानः, युज युंजानः, रुध रुंधानः। और श्री का क्या बनेगा विद्यार्थियों? श्रयमाणः। इसी प्रकार से विद्यार्थियों हमने यहाँ पर जो शानच् प्रत्यांत जो पद हैं उनको देखा और उनको समझने का प्रयास किया है। अब विद्यार्थियों हम चलते हैं विशेष, यहाँ पर बताया गया है कि कुछ धातुओं में भविष्य काल के स्थान पर भी विकल्प से शतृ और शानच् प्रत्यय होता है। इसमें श का आगम लृट लकार की तरह ही होता है और शब्द तीनों लिंगों में चलते हैं। अब विद्यार्थियों हमने देखा कि जो लृट लकार है वह लृट लकार किस काल के अर्थ में प्रयुक्त होता है? भविष्य काल के अर्थ में, और वहां पर बीच में श लगा हुआ होता है। तो उसी प्रकार से विद्यार्थी यहां पर बताया गया है कि जो शतृ और शानच् प्रत्यांत जो पद हैं उन पदों के अंदर भी लृट लकार की तरह ही प्रयोग होता है और बीच में श लगा हुआ होता है। देखिए किस प्रकार से क्री, क्री का क्या बनेगा? करिष्यन, गम गमिष्यन, लिख लेखिष्यन, नी नेष्यन, मृ मरिष्यन, स्था स्थास्यन, हस हसिष्यन, हन हनिष्यन, क्री करिष्यमाणः। अब वह क्या है? शानच् के रूप है। ये क्या थे? शतृ के रूप थे। गम गमिष्यमाण है, युध योत्स्यमान है, लभ लप्स्यमान है, दा दास्यमान है, सह सहिष्यमान है, जन जनयिष्यमान है, और छिद का क्या होगा? छेत्स्यमानः। इस प्रकार से इसके रूप चलते हैं। इस प्रकार से विद्यार्थियों हमने यहाँ पर शतृ और शानच् प्रत्यय के विषय में जाना है। अब विद्यार्थियों हम आगे के प्रत्यय के लिए मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।